यहाँ पर मुझे बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि सर एक ऐसा एप्लीकेशन बताएं जहां से हमें 100% अप्रूवल के साथ लोन मिल जाए। तो यहाँ पर आप लाइव देख सकते हैं, यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज मुझे मिल चुका है और मुझे यहाँ पर करीब जो है बीस हजार रुपये का लोन मिला है, जिस पर मैंने यहाँ पर जो है दो हजार रुपये का लोन अमाउंट को सिलेक्ट किया है और बैंक अकाउंट में ट्रांसफर भी कर लिया है। ऐसे में अगर आप भी लोन अमाउंट लेना मतलब लोन लेना चाहते हैं, अगर आपको personal loan किसी एप्लीकेशन से नहीं मिल रहा है तो अभी आप सिर्फ और सिर्फ ओनली केवाईसी पर अपना PAN card number, Aadhaar card number डालकर लोन ले सकते हैं। तो ऐसे में अगर आप भी लोन लेना चाहते हैं तो बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आपको इस वीडियो को पूरा वॉच करना है। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले लोन अप्लाई करने का लाइव प्रोसेस दिखाता हूं कि कैसे यहां पर मैं दो हज़ार रुपये का लोन अमाउंट को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करता हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करना है। एप्लीकेशन को कहां से इंस्टॉल करना है वीडियो में आपको आगे बता दूंगा। सबसे पहले आप प्रोसेस जान ले कि यहां से आपको दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार रुपये तक का personal loan Kaise apply करना है। ठीक है, मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा, लाइव करके दिखाऊंगा, तब जाकर आपको विश्वास होगा। तो आपको बस प्रोसेस देखना है। सबसे पहले आप जब एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, यहाँ पर मोबाइल नंबर डालने के लिए कहा गया है। मोबाइल नंबर सबसे पहले आप यहाँ पर डालेंगे। मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पर आप नीचे ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड का, प्रोसीड के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। एक ओटीपी आपके मोबाइल पर सेंड किया गया है, उस ओटीपी को डालकर प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। अब देखिए आप एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाएंगे। अब आपको लोन के लिए अप्लाई करना है। इसके लिए आपको देखिए यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा अपलोड द डॉक्यूमेंट का। आपको अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पैन डिटेल्स, आधार डिटेल्स डालकर अपना केवाईसी कंप्लीट करना है, जिससे आपको एक लोन अप्रूवल मिल जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपका जो लोन अमाउंट मिलेगा उसको आप डायरेक्टली बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर पाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना पर्सनल इंफॉर्मेशन फिल करना होगा, उसके बाद पैन इंफॉर्मेशन और उसके बाद आधार इंफॉर्मेशन फिल करना होगा। सबसे पहले ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट मैरिटल स्टेटस का, इस पर क्लिक करेंगे। आप सिंगल है या मैरिड है वो आप सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप अपना पूरा एड्रेस डालेंगे, जो भी आपका एड्रेस है। उसके बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा पिन कोड का, यहाँ पर आप अपना पिन कोड डालेंगे। यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा लैंग्वेज लैंग्वेज चूज करने का, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। आपको जो भी बेस्ट लगे वो लैंग्वेज आपको चूज कर लेना है। उसके बाद कंटिन्यू। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा आपका जो मोबाइल नंबर है वो व्हाट्सएप से रजिस्टर्ड है, अगर है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। और यहाँ पर आप अपना व्हाट्सएप नंबर को वेरीफाई कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको खाली बॉक्स मिलेगा, सारा खाली बॉक्स को आप टिक करेंगे। देन सारा डिटेल्स फिल करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट का, नेक्स्ट के ऊपर आप क्लिक करेंगे। अब आप यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स फिल कर लेंगे तो आप आ जाएंगे नेक्स्ट पेज पर, जहां पर आपको अपना पैन कार्ड इन्फॉर्मेशन कंप्लीट करना है। इसके लिए आपको ऑप्शन मिल जाएगा ऐड इन्फो का।
ऐड इन्फो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप अपना पैन डिटेल्स डालकर अपना डिटेल्स को सबमिट करेंगे। तो इसके लिए देखिए यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा इंटर योर पैन का। यहाँ पर आप अपना पैन कार्ड नंबर डालेंगे और वेरीफाई पे क्लिक करके पैन कार्ड नंबर को वेरीफाई करेंगे और यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से सिलेक्ट करके डन पे क्लिक करेंगे। आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आ जाएगा और उसके बाद आपको अपना पैन डिटेल्स को यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, सबमिट पे क्लिक करके सबमिट करेंगे। अब आप यहाँ पर पैन इन्फॉर्मेशन कंप्लीट कर लेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा आधार इन्फॉर्मेशन, यानी कि यहाँ पर आपको अपना आधार इन्फॉर्मेशन कंप्लीट करना होगा। इसके लिए देखिए बेस्ट ऑप्शन रहता है आपका आधार ओटीपी और डिजी लॉकर का। आप मैनुअली भी अपलोड कर सकते हैं, लेकिन आपका बेस्ट रहेगा डिजी लॉकर या ओटीपी, आधार ओटीपी। अगर आप डिजी लॉकर को मतलब चूज करते हैं तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, नीचे ऑप्शन मिल जाएगा इंटर आधार नंबर का, यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड नंबर डाल देना है। नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको अपने पिताजी का नाम डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे अपना माताजी का नाम डाल देना है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको नीचे एक खाली बॉक्स मिलेगा, इसको टिक करके जैसे आप साइन इन टू डिजी लॉकर पे क्लिक करेंगे, आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है एक, एक, उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को डालकर आपके मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी आएगा उसको डालकर आपको यहाँ से केवाईसी को सक्सेसफुली कंप्लीट कर लेना है। अब दोस्तों आप केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे तो उसके बाद कुछ टाइम बाद आपको एप्लीकेशन के अंदर एक लिमिट देखने को मिल जाएगा, एक लोन अमाउंट देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मुझे यहाँ पर इस एप्लीकेशन के थ्रू चार हजार रुपये का personal loan मिल चुका है। जैसे ही मैंने अपना केवाईसी कंप्लीट किया, मुझे यहाँ पर चार हजार रुपये का लिमिट मिला हुआ है। अब मैं इस लिमिट अमाउंट को, ये मैं जो लोन अमाउंट यहाँ पर लिमिट दिया गया है, इसको मैं डायरेक्टली बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकता हूँ। तो इसके लिए बस बैंक अकाउंट डिटेल्स ऐड करना होगा, उसके बाद अमाउंट जो, जो भी यहाँ पर लिमिट मिला हुआ है उसको बैंक में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो इसके लिए आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है गेट मनी का, आपको सिंपली गेट मनी पे क्लिक करना है। अब देखिए बहुत सारे लोग यहाँ पर कमेंट भी करते हैं कि सर मेरा डिटेल्स डालने के बाद भी अप्रूवल नहीं मिलता है। तो देखिए इसके लिए आपको मैं बता दूं, यहाँ पर आप जब भी डिटेल्स को कंप्लीट करेंगे उसके कुछ टाइम बाद आपको फिर से एप्लीकेशन को ओपन करके यहाँ पर चेक करना है कि आपको लिमिट मिला है या नहीं मिला है। अब देखिए लिमिट मिल जाएगा तो आपको सिंपली गेट मनी का ऑप्शन मिल जाएगा, गेट मनी पे आपको क्लिक करेंगे। देन यहाँ पर आप नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। जो भी लोन अमाउंट आप लेना चाहते हैं, जैसे कि मैंने दो हज़ार रुपये का लोन अमाउंट सेलेक्ट किया है, मुझे दो हज़ार रुपये का लोन अमाउंट लेना है बैंक अकाउंट में। मुझे चार हज़ार रुपये का मिला था, लेकिन मैं दो हज़ार रुपये का ही लेना चाहता हूं एक महीनों के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा चार्जेस के बारे में बता देता हूं कि क्या-क्या चार्जेस आपको यहाँ पर देना पड़ेगा ताकि आपके साथ बाद में कोई धोखा ना हो। तो देखिए यहाँ पर आप अगर लोन लेते हैं तो यहाँ पर आपको six point five eight percent, यानी कि यहाँ पर जो है अगर दो हज़ार रुपये का आप लोन लेते हैं तो उस पर आपको एक सौ बाईस रुपये का प्रोसेसिंग फी देना पड़ेगा। जीएसटी आपको इक्कीस रुपये का देना पड़ेगा।
और इंटरेस्ट आपको साठ रुपये का देना पड़ेगा। जैसे कि आप यहाँ पर लाइव देख सकते हैं, साठ रुपये का इंटरेस्ट मुझे दो हजार रुपये के लोन अमाउंट पर देना पड़ रहा है। यानी कि प्रोसेसिंग फी और जीएसटी काटने के बाद मेरा जो अमाउंट मेरे अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा वह किया जाएगा एक हजार आठ सौ छप्पन रुपये और मुझे जो टोटल रिपेमेंट करना होगा एक महीने बाद वह करना होगा दो हजार साठ रुपये। ठीक है, यहाँ पर आप टोटल डिटेल्स में एक बार आपको रीड कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा बैंक अकाउंट ऐड करने का। आपको सिंपली यहाँ पर जो है बैंक अकाउंट को ऐड कर लेना है। मैंने यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट ऐड कर रखा है। ठीक है, तो आपको यहाँ पर सिंपली क्या करना है, अपना अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड और बैंक का नाम डालकर अकाउंट अकाउंट डिटेल्स को ऐड कर लेना है। मैंने यहाँ पर अकाउंट डिटेल्स ऐड कर लिया है। अकाउंट डिटेल्स ऐड करने के बाद नीचे ऑप्शन मिल जाता है गेट मनी का। आप गेट मनी पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर जो है एक लोन एग्रीमेंट देखने को मिल जाएगा। तो आपको सिंपली गेट मनी पे क्लिक करना है। अब गेट मनी पे क्लिक करेंगे, आपका यहाँ पर लोन एग्रीमेंट जो रहता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली क्या करना है, कंफर्म पे क्लिक करके एप्लीकेशन को सबमिट यहाँ पर कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे, आपका जो भी लोन अमाउंट आपने ऐड करा था, मतलब सिलेक्ट करा था, वो अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर दो हज़ार रुपये का अमाउंट मैंने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किया है। मुझे टोटल चार हज़ार रुपये का लोन अमाउंट मिला था, जिस, जिस जिससे मैंने यहाँ पर जो है टोटल अमाउंट जो चार हज़ार रुपये का मिला था उस पर से मुझे यहाँ पर जो है दो हज़ार रुपये का अमाउंट मैंने यहाँ पर बैंक अकाउंट में ले लिया है। तो इस प्रकार से अभी आप इस एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दो तीन चार हज़ार रुपये का पाँच हज़ार रुपये तक का personal loan ले सकते हैं। अब ये एप्लीकेशन का नाम क्या है, कहाँ से इंस्टॉल करना है, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए एप्लीकेशन को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर फोर पॉइंट का रेटिंग है, अच्छा रेटिंग है। अभी तक 10 लाख लोगों ने यहाँ से लोन अप्लाई कर चुका है। अगर आप भी लोन लेना चाहते हैं तो इस एप्लीकेशन का नाम है पोकेटली personal loan एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं और यहाँ से आप लोन अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको पाँच हजार दस हजार रुपये तक का personal loan आराम से मिल जाएगा अगर आपका डिटेल सही रहेगा तो। अब देखिए बहुत सारे लोगों को क्या, लोगों के यहाँ पर प्रॉब्लम होता है कि बहुत सारे लोगों को लोन नहीं मिलता है। तो अगर आपको भी इस एप्लीकेशन से लोन नहीं मिलता है तो मैं आपको और एक एप्लीकेशन का लिंक जो इस पर आपको सिर्फ और सिर्फ केवाईसी पर हंड्रेड परसेंट अप्रूवल के साथ लोन मिलता है, मैं आपको लिंक दे दूंगा। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वहां से आप इंस्टॉल करके अप्लाई कर सकते हैं। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। चलिए वीडियो में मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।